नमस्ते जी जैसे कि आज कल हम भार महल देखी रहे हैं कि हर जगा करूना करूना फीवर यही चप चल रहा है तो अपने आपको कैसे सुरक्षित रखें उसके लिए मैं कुछ पतांजली की कुछ दो दमाईया लाई हूँ जो सबसे पहले हमारे पुराणों में भी लिखी है कर कम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए जो क्रोनिक फीवर हो जाता है जैसे कि आज कल लोगों को हो ही रहा है उसको ठीक करने के लिए डाइजेशन की प्रॉबलम के लिए जिन लोगों को डायबेटीज है जिनके लिए खत्रा अब और में बढ़ गया है वो लोग इसको इक्टी को भी ठीक करता है रेस्पिरेटरी प्रॉबलम्स जिसको हो रही है वो उसको कम करता है जिनको अर्थराइट्रिस्ट है जिनको जोडों में पेन होता है उसको भी ठीक करती है और जिसको अस्थमा के जो सिम्टम्स हो रहे हैं जिनको रेस्पिरेटरी प्रॉबलम्स हो रही है उसके तो काफी हद तक है बेनेफिशल है और जो फेस पे फाइन लाइन सा जाती है जुरी आ जाती है उसको भी उससे भी बचने के लिए इसको एक से दो टैबलेट आप दिन में लीजिए और इसको आप गुन-गुने पानी से लीजिए तो और भी अच्छा और और भी जिल्दी फाइदा होगा थेंक यू